ओम सिरीगने सैनम दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो जून रविवार की रासी फल के बारे में कि यह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते है कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आपके वित्ते इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुपूल है आपकी मेहनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आ वे रिस्तेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरिन बनाना आपका काम हैं कुछ समय से नजदी के रिस शक्वे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जाएंगे और रिस्ते में दोबारा मधुर्त आएगी प्रतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविश्य के लिए बहुती लाबदायक साबित होगा धार्मिक इस्थल में जाने का आज प्र आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कारे पर प्रियासरत रहें अपने उसूलों और सिध्धानतों से किसी भी प्रिकार का समझोता आप ना करे प्रभावसाली वे प्रतीबावान लोगों के साथ में अधिक समय व्यतित करें इससे आपके आत्म बल वे आत्म विश्वास में वरत दी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजर्गों की सला से संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नु आति साथ आपको भी अपने स्वयभाव से एगो को खत्म करना होगा जिससे प्रेसानिया जल्द ही हल होंगी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरे से विचार आप हवश्चे करें किसी दुखत समाचार मिलने से कुछ समय के लिए मन में उदासी और नकार अत्मक विचार उठ सकते हैं परंतु आप जन्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फालतु गलत फैमियों पर अधिक ध्यान देंगे अपने महत्पपूर्ण काग जातों को बहुती अधिक समाल कर रखें क्योंकि अगर खो गए तो प्राप्ती नामुम्किन लग रही है घर में भी छोटी सी बात पर एकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए जादा क्रोध करने से बचें दोस्तों सामाजिक गति विदियों पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आप से नाराज रह सकते हैं परंतु इन बातों पर ध्यान ना देकर आप अपने कर्म पर लगे रहें परंतु घर के वरिष्ट लोगों का मान सम्मान अवश्य से बना कर रखें दोस्तों बात कर लेते हैं जापकी लव लाइफ के शिरहने वाली हैं दोस्तों जीवन साती की भवनाओं का आप सम्मान कर गर परिवार का वातावरन आज बहुती शुकद रहेगा पती पतनी का आपसी सयोग घर में शुक्षांती बना कर रखेगा प्रेम संबंदों के भी आने वाले समय में विवा में परिणित होने के पूर्ण रूप से योग बन रहे हैं जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से शहयोग प्राप्थ होगा तथा घर में भी शकारात्मक वातावरन बना रहेगा दोस्तों साती सात अपनी व्यस्तता में से कुछ समय परिवार वे बच्चों के लिए भी निकालना आपके लिए आवशक है इससे परिवार में आपकी रेस्पेक्ट और अधिक बढ़ेगी दोस्तों बात कर लेते हैं अज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों वैवशाय में अभी वरतमान परिस्तितियां का प्रभाब बन रहा है धन संबंदित लेने दिन में बहुत अधिक आप सावधानी रखें क्योंकि धोका होने की भी संभावना लग रही हैं नोकरी पेशा व्यक्तियों के आफिस का माहोल भहुती आज सांती पूर्ण बना रहेगा कारे छित्र में अगर किसी प्रकार का निवेश करने की आप सोच रहे हैं तो आज उस कारे को भहुती गंभीरता से अंजाम दें इससे आपको भहतरीन रिज कारे छित्र में दूसरों के हस्तोचेप से करमचारियों के बीच फूट पैदा हो सकती है इसलिए अपने निर्ण को प्रातिमिक तादें तथा व्यवसाइक गतिविदियों पर भी अपनी पैनी नजर रखें साथी साथ नौकरी पेशा व्यक्ति भी आफिस में पॉल्टिक के सिकार हो सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तों साति साथ आज आप किसी कारणों से कारे छित्र में अधिक समय नहीं दे पाएंगे परंतु सेयोगियों और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिलेगा नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने उच अधिकार पूर्ण रूप से सेयोग प्राप्त होगा व्यक्तियों को भी उनकी कारे छमता के लिए प्रोतसान प्राप्त होगा जिसकी वज़े से उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती उत्थम रहेगा तथा आप उरजा से भरपूर रहेंगे आज आप अपने आपको काफी तंदुरुस्त और तनाव मुक्त महसूस करेंगे या दोस्तो आज का समय आ कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदी से निरवत रहुने के बाद काली हल्दी की एक गांठ लें इसके बाद आप इस एक गांठ को भगवान शुरेदेव का इसमरण करते हुए बहते हुए पानी में प्रवाइत कर दें और आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलू की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कार्य बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तों भगवान शुरेदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे द झाल